दाउदी भोरा समाज की तत्वधान में भोपाल में आयोजित बुरहानी प्रीमेर लीग क्रिकेट टूनामेंट के दोरान नीमच शहर के मुकदर टाइगर क्रिकेट टीम के दौरा बहतरीन खेल का प्रदशन करते हुए नीमच को टूनामेंट का सर्ताज बनाया बोपाल में आयोजित किये गए इस टूनामेंट में देश के 12 शहरों से टीम ने भाग लिया और नीमच के बहुरा समाज के युवा खिलाडियों ने सबी टीमों को धूल चटाते हुए इस ट्रोफी पर कबजा किया जिसे लेकर बहुरा समाज नीमच के साल साथ नीमच के खे पर युवा खिलाडियों का जोड़दा सुआगत किया गया भारत माता की जैकारों के जैघोष की बीच युवा का जुल्स शहर के प्रमुप मारगों पर निकाला गया जिसमें युवा ट्रोफी के साथ घुमते वे दिखाई दिये युवा के समाज जोनों वह आम जोनों पुष्प वर्षा से लेकर पुष्प माला पैनाई समाज के युवाव द्वारा हासिल की गई इस गौरवानमीत उपलबदी पर सभी फक्र कर रहे हैं ग्यातर है कि नीमच का बौरा समाज कई शेत्रों में अपनी छाप बना चुका है और युवाव सद्यों शहर का नाम रो बौमबे से आई थी भोपाल की काफी अच्छी टीम थी वहां की और इसी प्रकार दूसरी बड़ी जगाओं से टीम थी और यहां जो अपने नीमच से जो टीम गई थी बहरा समाज किये सिर्फ तीन महलने के लड़के इस टीमों में खेले और आप सब की दूआ से नीमच व मुफदल टाइगर्स नीमच अलग-अलग मैच में अपना-पना युगदान दिया इसके अंदर और बस पाइनल को जीत लिया इसलिए